नमस्कार, इस समय मौजूद हैं करनाल के नमस्ते चौक पर स्थित होटल उमंग में, जहां पर हम आपको बता दें कि पिछले काफी दिनों से अरविंद केजरीवाल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के बीच में काफी बातचीत चल रही है, मोहल्ला क्लिनिक को लेकर हो, हॉस्पिटल को लेकर हो, और इसी को लेकर जो है अरविंद केजरीवाल 17 तारीख को करनाल में आ रहे हैं। जी हम आपको बता दें कि बड़ी खबर बता रहे हैं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल 17 तारीख को करनाल में आ रहे हैं। असंध हलके के बाल पमाना गांव में जो है एक जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं वहां के जो सरकारी हॉस्पिटल है, जो डिस्पेंसरी है, उसका भी निरीक्षण करेंगे कि आखिरकार हरियाणा सरकार द्वारा किस तरह की स्वास्थ्य सेवाएं हरियाणा में दी जा रही है, क्योंकि काफी दिनों से देखने को मिल रहा है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर ट्विटर पर काफी हमले करते हुए नजर आ रहे हैं हरियाणा सरकार पर, हरियाणा के मुख्यमंत्री पर। हालांकि हरियाणा के मुख्यमंत्री की तरफ से भी काफी इस तरह के जवाब दिए गए हैं और इसी बात को लेकर आप देख सकते हैं कि आज करनाल में जो सत्रह तारीख की एक जनसभा होने जा रही है, उसमें करनाल में आज आम आदमी पार्टी की एक मीटिंग और प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है, जिसमें आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नवीन जयहिंद पहुंचे हैं। इस समय आप देख सकते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में आम आदमी पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं नवीन जयहिंद हमारे साथ हैं। सर, क्या कुछ बताना चाहेंगे? पिछले काफी दिनों से मीडिया में अरविंद केजरीवाल और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के बीच में काफी ट्विटर्स पर जवाब दी जा रही है, तो उस पर सत्रह तारीख को दिन तय किया है। अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि वह हरियाणा में आकर ही इस चीज का जवाब देंगे, जवाब देंगे। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे? सत्रह को करनाल आ रहे हैं, क्या कहेंगे?
देखिए मिड्ढा साहब, आपको ज़रूर ध्यान होगा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कुछ दिन पहले स्कूल देखने के लिए आए थे, तो उसके बाद हरियाणा सरकार की तरफ से, मुख्यमंत्री खट्टर साहब की तरफ से कहा गया था कि भाई हरियाणा दिल्ली में तो ठीक है नहीं कुछ, दिल्ली के मोहल्ला क्लिनिक तो हल्ला क्लिनिक है। तो ये जो सारी चीज़ें जब कही गई थी तो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने दोबारा जब हरियाणा आए तो उन्होंने कहा था कि जी आप आइए, न्योता दे रहे हैं हम, और बाकायदा लेटर लिखा गया कि मुख्यमंत्री खट्टर साहब आप आइए, आप बताइए कहाँ आना है, या अपने आप आ जाइए, आप आप स्कूल देखिए, आप हॉस्पिटल देखिए, मोहल्ला क्लिनिक देखिए, जो आप देख सकते हैं देखिए। अब वो नहीं आए, उन्होंने तो कोई बात भी नहीं की। अब मुख्यमंत्री जी ने दोबारा लिखा कि भाई हम बारह तारीख, उन्होंने कहा था कि भाई बारह तारीख को मैं आ रहा हूं, आप बता दीजिए, उसका भी कोई जवाब नहीं। तो अब ये डिसाइड किया है अरविंद केजरीवाल जी ने कि सत्रह तारीख को, अब वो इन्हीं का जिला है मुख्यमंत्री जगह असंध जो विधानसभा उसमें बालपबाना गांव है, तो वहां गांव के लोगों से मिलेंगे और जो डिस्पेंसरी है उसको भी देखेंगे। अब सवाल ये उठता है कि क्यों डर रहे हैं मुख्यमंत्री, दिल्ली जा, जा क्यों नहीं रहे भाई? मोहल्ला क्लिनिक देखने के लिए जाए ना, अगर कोई कमी है तो बताएं। अब अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री हरियाणा के सरकारी स्कूल या हॉस्पिटल को देखने के लिए आ रहे हैं तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब भाग रहे हैं, बच रहे हैं, हमें तो समझ में नहीं आ रहा, इसका मतलब कुछ कर, कर नहीं रखा है, गड़बड़ है। हरियाणा की स्वास्थ्य सेवाओं का सत्यानाश कर रखा है इन लोगों ने। हरियाणा के अंदर रोज हजारों लोग बिना दवाई बिना डॉक्टर के मर रहे हैं। कई सौ कई सौ करोड़ रुपए लगा के एक दो जिन्होंने जो हॉस्पिटल करा वहां पे भी सफेद हाथी बना रखा है, वहां पे भी ट्रीटमेंट नहीं है। इनके अगर रिश्तेदार, इनके जानकारों का जो ट्रीटमेंट होता है वो प्राइवेट में होता है।
वो प्राइवेट हॉस्पिटल में होता है, इनके बच्चे प्राइवेट स्कूलों में पढ़ते हैं। आम आदमी तो फंस गया भाई साहब। आम आदमी अगर सरकारी हॉस्पिटल में जाएगा, डिस्पेंसरी में जाएगा, मर के आएगा वहाँ तो।
तो सर क्या कुछ कार्यक्रम रखा गया है? सत्रह तारीख का क्या क्या कार्यक्रम रहेगा? विलेज बाल पबाना में जनसभा होगी, उसके बाद क्या कुछ दौरा करेंगे वहां पर, क्या कुछ कार्यक्रम रहेगा?
देखिए, डिस्पेंसरी में जाएंगे और डिस्पेंसरी को देखेंगे, गांव के लोगों से बातचीत करेंगे, आसपास के जो भी लोग हैं वहाँ आएंगे, उनसे बात करेंगे कि क्या समस्याएं हैं, किस तरह की हैं, कैसे समाधान। हमारा मुख्य मकसद ये है कि हरियाणा के सरकारी स्कूल, हॉस्पिटल क्यों नहीं ठीक हो सकते जब दिल्ली के हो गए तो। तो हरियाणा सरकार,
सर अरविंद केजरीवाल जी का करनाल में आने का पहले भी दो तीन बार प्रोग्राम बना है, लोग इंतजार करते रहे हैं अरविंद केजरीवाल आएंगे, अखबारों में छपता है कि कल अरविंद केजरीवाल आएंगे, लेकिन वे नहीं आए, दो तीन बार प्रोग्राम रद्द हो गए। इस पर क्या कहना चाहेंगे? करनाल में अग्रसेन जयंती पर आना था, एक कर्मचारियों की रैली में आना था, ऐसा क्या रहा कि सभी प्रोग्राम रद्द हो गए और अब क्या पक्का विश्वास देंगे कि वे इस बार सत्रह तारीख को आएंगे?
देखिए, आपका इंतज़ार 17 तारीख को ख़त्म हो रहा है। 17 तारीख को वो आ रहे हैं और पहले प्रोग्राम में जो कर्मचारियों का था उसमें मुख्यमंत्री के घर की तरफ से बड़ी धमकियां दी गई थी कर्म, क्योंकि इनकी आदत है, सरकार अगर कोई आवाज़ उठाता तो उसको धमकी देने की आदत है इनकी। उन कर्मचारियों को वो सारे नौकरी पेशे वाले लोग थे, उन्होंने कहा कि भाई साहब हमारी ऐसे ऐसी समस्या है, तो मैं कहा चलो ठीक है, कोई बात नहीं, हम तो आए नहीं थे, वही गए थे इनवाइट करने के लिए, लेकिन उनकी आवाज़ उठाने की बात थी। फिर दूसरे प्रोग्राम में वो बीमार हो गए थे और देखो ठीक ठाक रहेंगे तो भगवान चाहेगा तो आएंगे और आके वो ज़रूर दिखाएंगे कि किस तरह हरियाणा की जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं उसका इस सरकार ने कैसे भट्टा गोल कर रखा है।
तो इस समय आप लाइव तस्वीरें देख रहे हैं करनाल के होटल उमंग से, जहां पर आप देख सकते हैं कि आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नवीन जयहिंद हमारे साथ हैं और हम आपको बता दें कि इस खबर को जरूर शेयर करें ताकि हर किसी के पास जानकारी पहुंचनी चाहिए। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल सतारह तारीख को करनाल में आ रहे हैं। सर दूसरी बात करें तो चुनावों की, चाहे लोकसभा चुनाव है, उससे पहले नगर निगम चुनाव है, क्या आम आदमी पार्टी नगर निगम चुनाव में भी सिंबल पर उतरेगी या चुनाव लड़ेगी?
देखिए, इस बारे में पार्टी के बीच में, कार्यकर्ताओं के बीच में मंथन चल रहा है, क्योंकि जिस तरह से चार साल, जिस तरह चार साल हरियाणा में हरियाणा सरकार हुए, इस चार साल में भाई साहब कांड के अलावा कुछ नहीं काम करा इन्होंने। खुद करनाल की अगर बात ले लें तो करनाल की जाके सड़कें देख लो, करनाल का हॉस्पिटल देख लो, सरकारी सरकारी स्कूल देख लो, करनाल के लोग भाई साहब इतने फेडअप हो गए इस मुख्यमंत्री साहब से। अड्डा बन गया है कि जो जहाँ पे वो सेंटर पॉइंट है उनका एक अपना अड्डा है, हफ्ता वसूली का अड्डा बना रखा है और कुछ नहीं है। अगर करनाल के लोगों की वो समस्या का समाधान नहीं कर सकते, अगर करनाल जिले के सरकारी स्कूल बढ़िया नहीं है, सरकारी हॉस्पिटल बढ़िया नहीं है, सड़क बढ़िया नहीं है, तो पूरे हरियाणा का क्या हाल हो रहा होगा आप सोच सकते हो। तो हरियाणा के अंदर आम आदमी पार्टी इसीलिए एक राजनीतिक विकल्प के लिए आ रही है कि भाई सारी पार्टी देख ली, सारी पार्टियां ने सत्यानाश करा भाई साहब, सब ने देख लिए, सारी पार्टियां में जूत बाज रहा है, झगड़ा हो रहा है, अपने लिए जनता के लिए किसी को कोई मतलब नहीं है।
सर आईएनएलडी पार्टी में काफी कुछ चल रहा है, पिछले दिनों आपका बयान आया था कि आपसी परिवारवाद की लड़ाई चल रही है, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे? दुष्यंत चौटाला अलग हैं।
अभय चौटाला अलग हैं, तो उस पर क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
कौन सी आईएनएलडी की बात कर रहे हैं मतलब आप? दो है ना, तो कौन मतलब दो आईएनएलडी है अभी तो लोगों के सामने।
जी, कौन कौन सी आईएनएलडी है आपके हिसाब से?
देखिए, ये आईएनएलडी की दुकान बंद हो चुकी है पहली बात तो। लोगों के साथ और आईएनएलडी के जो कार्यकर्ता थे उनके साथ धोखा हुआ है। परिवार की लड़ाई है भाई, अब परिवार की तो जो होती हैं वो पार्टियां थोड़ी होती हैं भाई साहब। पूरी तरह से अब साफ हो चुकी है, खत्म हो चुकी है, कोई नाम लेने वाला आपको आईएनएलडी का मिलेगा नहीं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात एक और चीज बताता हूं आपको। अभी थोड़े दिन पहले से आपने पता होगा कि हम तो पिछले कई साल से कह रहे हैं कि बीजेपी की बी टीम है इनेलो, लेकिन कहते थे अभी, लेकिन अब तो बताऊं, भतीजे ने भी कह दिया कि बी टीम की तरह काम करते थे, लेकिन उनको भी चार साल के बाद याद आया है। समझ सकते हैं ना आप। अब उनके बता रहे हैं कि एक तरफ पांच विधायक या चार विधायक है, एक तरफ तेरह रह गए हैं। एक और इंटरेस्टिंग चीज है इसमें कि भाई साहब जो कांग्रेस के पास सोलह सत्रह हैं वो चुप बैठी हो तो विपक्ष के रूप में नहीं तो उसको आगे आना चाहिए, लेकिन वो भी चुप है। भाई साहब तीनों मौसेरे भाई हैं ये, सीबीआई वाले, सी मतलब कांग्रेस, बी बीजेपी, आई इनेलो। तो पूरी तरह से हरियाणा के लोग देख चुके हैं इनको, और अब की बात आम आदमी पार्टी को मौका देंगे, जिस तरह दिल्ली के अंदर जीते थे ऐसे ही जीत के दिखाएंगे।
तो ये समय लाइव तस्वीरें आप देख रहे थे करनाल के होटल उमंग से, जहां पर आप देख सकते हैं कि आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नवीन जयहिंद यहां पर मौजूद हैं। कार्यकर्ताओं के साथ बैठकर एक रणनीति तय की जा रही है कि आने वाली सतारह तारीख की जो जनसभा होने जा रही है उसको कितना सफल बनाया जा सके। हरियाणा भर से आसपास से कार्यकर्ताओं को न्योता दिया गया है, कार्यकर्ता पहुंचेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं हम आपको बता दें कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को जवाब देने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आ रहे हैं, क्योंकि कई दिनों से मीडिया की सुर्खियों में छाया हुआ है मामला कि जिस तरह से अरविंद केजरीवाल हरियाणा में आना चाह रहे थे, हरियाणा के सरकारी स्कूलों को देखना चाह रहे थे, हरियाणा की सरकारी अस्पतालों की डिस्पेंसरीज को देखना चाह रहे थे, लेकिन मुख्यमंत्री जी द्वारा ट्विटर पर काफी कुछ कहा गया, अरविंद केजरीवाल जी द्वारा काफी कुछ कहा गया। तो देखना होगा कि सतारह तारीख का दिन क्या कुछ हरियाणा के इतिहास में नया लेकर आता है। सतारह तारीख को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल करनाल मुख्यमंत्री के विधानसभा क्षेत्र में, हालांकि असंध हल्का जो पड़ता है वहां।